नमस्ते, Lakshmi Home Recipe चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं rajma बनाने वाली हूँ, वो भी थोड़ी अलग तरीके से बनाऊँगी, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इधर rajma और काली उड़द की दाल को आठ से दस घंटा भिगो के मैंने रख दिया था, अच्छे से फूल गया। थोड़ा सा मैंने मूंग दाल लिया है, मूंग दाल ज़रूर यूज करें, इससे फ्लेवर बहुत ही इन्हेंस होता है, तो ज़रूर इस पर ट्राई करिए एक बार और फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इस तरह से दोनों चीज़ों को डालकर पानी अच्छे से डाल दीजिएगा। इसे कम से कम पाँच से छः छः सीटी लगा लीजिएगा ताकि ये अच्छे से कुक हो जाए। इसे कुक होने में टाइम लगता है, इसमें नमक डाल दीजिएगा, उसके सहायता से भी अच्छे से कुक भी हो जाएगा और नमक का फ्लेवर भी चला जाएगा। अब इधर हम इसे साइड कर लेंगे, इसे हम अच्छे से कुक होने देंगे। इधर हम कढ़ाई को गर्म कर लेंगे। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए तब उसमें हम मैंने सरसों का ऑयल लिया, कोई भी ऑयल ले सकते हैं। मैंने सरसों का ऑयल और उसमें मैंने लगभग एक चम्मच मैंने बटर डाला, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा होता है। बिल्कुल आपको बाहर जैसा फील होगा ढाबे वाले rajma. तो इस तरह से बनाइएगा और अच्छी लगे तो प्लीज़ Subscribe करें एंड कमेंट करके बताएं एंड शेयर करें एंड बेल आइकन दबाएं। कोई भी नई रेसिपी अगर बनाऊंगी तो सबसे पहले आपके पास जाएगी, तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें। इधर मैंने जीरा और लाल मिर्च डाल दिया। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। इधर मैंने प्याज को इस तरह से कट कर लिया है छोटा छोटा। मैंने लगभग दो से तीन प्याज लिया है। इससे ग्रेवी अच्छी बनती है, या आप चावल के साथ पराठे के साथ खा सकते हैं। इधर मैंने अदरक, लहसुन और मिर्च इन सबको मैंने अच्छे से चॉपर में चॉप कर लिया। आप चाहें तो इसे बारीक कट भी कर सकते हैं या मिक्सर ग्राइंडर में भी आप उसे चॉप कर सकते हैं। अब इसमें नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल दीजिएगा। ऑलरेडी हमने rajma में नमक यूज किया है तो उसके अकॉर्डिंग ध्यान से डालिएगा। इधर मैंने लगभग एक चम्मच हल्दी पाउडर, मिर्च, धनिया का पाउडर, किचन किंग मसाला और गरम मसाला। गरम मसाला ज़रूर यूज करें, उससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आप इसमें खड़े भी गरम मसाले डाल सकते हैं, पर वो वो थोड़े से दिक्कत होते हैं खाने में बच्चे लोगों को, तो मैंने यूज नहीं किया, आप वो भी यूज कर सकते हैं। तो मैंने उसके बदले गरम मसाला यूज किया है। इन सब चीज़ों को डालकर हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। ये बहुत ही यमी एंड डिलीशियस लगता है। अगर हरी सब्जी खाकर बोर हो गए तो इस तरह से बनाकर आप rajma खाइए, एंजॉय कीजिए। अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें एंड Subscribe करें। इधर मैंने दो टमाटर को अच्छा सा पेस्ट बना लिया, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। इससे फ्लेवर भी बढ़ता है और इसकी ग्रेवी भी अच्छी हो जाती है। rajma बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह से बनाकर एक बार ज़रूर खाएं, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। और जो हमने मूंग दाल यूज किया उससे बहुत ही अच्छा थिकनेस आता है और उससे फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। अब इन सब चीज़ों को हमें तब तक अच्छे से भूनना है तब जब तक कि ये चारों तरफ से ऑयल ना छोड़ दे, तब तक इसे हम पका लेंगे। देखिए कितना अच्छे से ये पक चुका है और कितना अच्छा दिख रहा है। जितना अच्छा दिख रहा है खाने में कहीं ज़्यादा अच्छा है, तो ज़रूर ट्राई करें। अब देखिए इस तरह से हम इसे भूंज लिए हैं। अब जो हमने rajma और काली उड़द की दाल और मूंग दाल जो मिक्स करके उबाला था वो इसमें हम अब डाल देंगे।
ये अच्छे से पकी हुई है। उसके बावजूद इसे कम से कम लो टू मीडियम फ्लेम पर कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए कुक होने दें। कुक होने से जितने भी मसाले के फ्लेवर है वो उसमें चले जाते हैं और rajma का फ्लेवर और भी बढ़ जाता है। तो इस तरह से बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। अभी समर सीजन चल रहे हैं तो बच्चे लोग की भी रिक्वायरमेंट होती है कुछ ना कुछ खाने की, बनाने की। वो डेली कुछ ना कुछ बनाने के लिए वो बोलते ही रहते हैं, तो ज़रूर उन्हें बनाएं, खिलाएं, खुद भी खाएं, एंजॉय करें। देखिए ये rajma लगभग बनकर रेडी हो चुका है। थोड़ा सा मैंने धनिया के पत्ते डाल दिए हैं। अगर आप मेरी वीडियो देखते अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें, Subscribe करें and thank you so much. चलिए इसे सर्व किया है मैंने राइस के साथ इस तरह से, तो खाएं, एंजॉय करें। Thank.